तो अब हमारे पास एक दूसरा एग्जाम्पल है। एग्जाम्पल है when analysed by the combustion method 0.20 gram of an organic substance yielded 0.147 gram of carbon dioxide and 0.12 gram of water. तो यहाँ पर हमें कंबशन अर्थात हम दहन करते हैं किसी ऑर्गेनिक सब्सटेंस का और ऑर्गेनिक सब्सटेंस की अमाउंट है 0.20 ग्राम, तो हमें मिलता है 0.147 gram carbon dioxide and 0.12 gram water. और इसमें 74.6 M L of nitrogen at N T P, N T P पर जो नाइट्रोजन मिलती है वह 74.6 एम एल मिलती है। तो find the simplest formula of the substance. तो सिंपल empirical formula हमने यहाँ पर उस सब्सटेंस के लिए कैलकुलेट करना है। तो किस तरह से इसको करेंगे वो देखते हैं। तो यहाँ पर हमें सिर्फ अमाउंट दी हुई है कार्बन डाइऑक्साइड, वाटर और नाइट्रोजन की, हमें पहले इनकी परसेंटेज निकालनी पड़ेगी। तो सबसे पहले तो calculation of percentage of the element, elements की जो परसेंटेज है उसको हम निकालेंगे। तो यहाँ पर सिंस सी ओ टू से हमें कार्बन मिलेगी, एच टू ओ से हाइड्रोजन और बाईस हज़ार चार सौ एम एल नाइट्रोजन में अट्ठाईस ग्राम नाइट्रोजन वहाँ पर होती है, ये हमें पता है। सी ओ टू इसमें एक कार्बन, एच टू ओ इसमें दो हाइड्रोजन होते हैं एंड बाईस हज़ार चार सौ एम एल एन टू जो होगी इसमें अट्ठाईस ग्राम नाइट्रोजन होती है, ये हमें पता है। तो सबसे पहले परसेंटेज ऑफ कार्बन हम निकालेंगे कि कार्बन का परसेंट कितना होता है, इसको निकालेंगे। तो इसको निकालने के लिए हमें कार्बन डाइऑक्साइड की अमाउंट दी हुई है zero point one four seven gram, तो ये हो गई zero point one four seven gram carbon dioxide. इसमें कार्बन का एटॉमिक वेट होता है ट्वेल्व और मॉलिक्यूलर वेट है forty four into hundred upon zero point two equal to ये लगभग आता है twenty point zero four percent. और इसी तरह परसेंटेज ऑफ हाइड्रोजन हम निकालेंगे। हाइड्रोजन निकालने के लिए हाइड्रोजन की हमें परसेंटेज दी हुई है zero point one two gram into two जो उसका मॉलिक्यूलर वेट है अपॉन एटीन जो वाटर का मॉलिक्यूलर वेट है into hundred upon zero point two, hundred upon zero point two, ये zero point zero point two gram जो दिया हुआ है उससे हम निकालते हैं। तो ये आता है six point six six percent. Percentage of nitrogen, नाइट्रोजन की परसेंट यहाँ पर निकालें तो नाइट्रोजन की परसेंट निकालने के लिए 74.6 into twenty eight upon twenty two thousand four hundred, क्योंकि यहाँ पर एन टी पी पर लीटर में दिया हुआ है 74.6 एम एल, तो यहाँ पर एम एल में ही हम इसको लेते हैं, into hundred upon zero point two, zero point two gram यहाँ पर हम जो ऑर्गेनिक कंपाउंड था उसकी मात्रा दी, तो ये आया 46.63%। तीनों को सम करते हैं, सम करने के बाद 100 में से माइनस करेंगे तो परसेंटेज ऑफ ऑक्सीजन हमें मिल जाएगा, जो क्वेश्चन में हमें नहीं दिया हुआ है। परसेंटेज ऑफ ऑक्सीजन हो गया 26.67, तो ये हमें मिल गया। अब वही पहले जो हमने किया, किया था कैलकुलेट, उसी तरह से हम कैलकुलेट करेंगे। एलिमेंट्स परसेंटेज जितना भी है जो यहाँ पर हम कैलकुलेट कर चुके हैं, atomic weight, atomic ratio, H C F हम निकाल लेंगे और एटम्स प्रेजेंट जितने भी हैं वो हम निकाल लेंगे। एलिमेंट्स हैं अब यहाँ पर carbon, hydrogen, nitrogen and oxygen, चार एलिमेंट प्रेजेंट हैं। कार्बन का परसेंट हमने निकाला 20.04, hydrogen 6.66, nitrogen 46.63 and oxygen 26.67। Atomic weight carbon 12, hydrogen 1, nitrogen 14, oxygen 16। Atomic ratio उसी तरह से जो परसेंटेज है डिवाइडेड बाय एटॉमिक वेट, तो यहाँ पर मैंने पहले से कैलकुलेट करके रखे हुए हैं 1.67 हाइड्रोजन के लिए, 6.66 नाइट्रोजन के लिए, 3.33 और ऑक्सीजन के लिए 1.66। लोवेस्ट वैल्यू से सभी को डिवाइड कर देते हैं। लोवेस्ट वैल्यू है 1.66, तो ये एच सी एफ जो आता है ये लगभग हमारा आता है 1 4 2 1, तो ये लगभग अमाउंट है और ये सारा होल नंबर में यहाँ पर आ रहा है 1421। तो एटम्स जो प्रेजेंट होंगे इनको एज इट इज हम यहाँ पर लिख देंगे 1421। अब इसका जो empirical formula हम बनाएंगे, empirical formula बनाएं तो empirical formula में पहला प्रेजेंट है कार्बन, कार्बन के नंबर है वन, तो लिखने की जरूरत नहीं है वन को। कार्बन के बाद है हाइड्रोजन, हाइड्रोजन के नंबर है फोर, तो हाइड्रोजन का नंबर लिख देंगे फोर। हाइड्रोजन के बाद है नाइट्रोजन और नाइट्रोजन के नंबर है टू, और फिर है ऑक्सीजन, ऑक्सीजन के एटम्स प्रेजेंट हैं वन। तो ये जो है ये इसका empirical formula यहाँ पर मिल गया C H four N two O. तो इस तरह से हम सॉल्व करते हैं। इस तरह के कोई क्वेश्चन हमें दे दिए जाएं जिसमें ऑर्गेनिक कंपाउंड्स को दहन करके सिर्फ उनकी अमाउंट यहाँ पर दी जाए, तो इस तरह से पहले तो हम परसेंटेज कैलकुलेट करेंगे और फिर हम empirical formula को लिखते हैं। तो यहाँ इस इन प्रश्नों में आपको कहीं पर भी कोई भी समस्या आ रही हो तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए और अपने कीमती सुझाव हमें दीजिए। वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो देखते रहिए आगे, हम नेक्स्ट चैप्टर आपको बताएंगे जल्दी अपने नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।